दुनिया के 5 सबसे खतरनाक वर्ल्ड रिकॉर्ड जिसे बनाना मतलब अपनी मौत को गले लगाने जैसा है फिर भी हम इनसान पूरी दुनिया में फेमस होने के लिए इस तरह के कारणामों को अंजाम देते हैं दोस्तो पूरी दुनिया में कही ना कही पर रोजाना नए वर्ल्ड रिकॉर्ड बनते होंगे जिन में से आज हम आपको दुनिया के 5 सबसे खतरनाक वर्ल्ड रिकॉर्ड दिखाएंगे उससे पहले विजन वर्ल्ड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तो प्रकृती द्वारा हमें उतनी ही पावर दी गई होती है जितना हम इनसान सह सकते हैं परन्तु दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी है जो अपनी पावर को काफी हद तक कंट्रोल करके पूरी दुनिया में फेमस हो जाते हैं दरसल फ्रांज म्यूलनर ने 2014 में अपने दोनों पाव और दोनों हाथों को रसी से चार बाइक से जोड़ दिया और चारों बाइक को एक साथ खिंचवाया फ्रांज ने 24 सेकंड तक उन चारों बाइक को रोके रखा जरा सोचिए कि ये कितना स्ट्रांग होगा उसके बाद फ्रांज का नाम The Guinness Book Of World Record में दर्ज हुआ नमबर दो दोस्तो पैराशूट के द्वारा चट्टान या प्लेन से चलांग लगाते हुए तो आप सभी ने देखा होगा लेकिन क्या आपने कभी किसी को स्पेस में से जंप लगाते हुए देखा है आस्ट्रेलिया के रहने वाले फिलिक्स स्काइडाइवर ने हिलियम बैलून से 36 किलो मीटर उपर स्पेस में जाकर और वहां से चलांग लगाया नीचे आते वक्त इनकी स्पीड 1343 किलो मीटर पर आवर तक थी और इसे नीचे आने में 5 मिनट लग गए फिलिक्स ने स्पेस में से सक्सेस्फुली जंप लगा कर दिखाया और उसका नाम दिगिनीज ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड बुक में दर्ज हुआ दोस्तों ऐसा कर पाना हम नॉर्मल लोगों के बसकी बात नहीं तो प्लीज इसे ट्राइ ना करें नमबर तीन दोस्तों एक मधुमक्खी काटने पर कितना दर्द होता है यह शायद आप सभी जानते होंगे लेकिन कुछ लोगों को मक्खियों से इतना लगाव होता है कि अगर हम उनके पूरे शरीर को मक्खियों से ढख दें सारी मक्खी और रुवांग का वजन मिला कर 63 किलो ग्राम था और रुवांग ने सिगरेट पीते हुए अपना नाम दे गिनीज ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड बुक में दर्ज करवाया नमबर चार दोस्तों शरीर में आग लगवाना किसी जानलेवा खत्रे से कम नहीं है फिर भी जोसेफ ने सबसे अलग वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के लिए खुद के पूरे शरीर में आग लगवाई और घोड़े से 5 मिनट 42 सेकंड में ही 582 मीटर दूरी तक खिचवाया दोस्तों ऐसा करते हुए जोसेफ की जान भी जा सकती थी फिर भी जोसेफ ने ये कर दिखाया और उसे The Guinness of World Record Book का प्राइस मिला दोस्तों अक्सर हम कोई भी शुब काम करने से पहले नारियल फोड़ते हैं शायद करमजीत सिंह और कॉलजीत सिंह का वह दिन सबसे शुब दिन था जिस दिन उन्होंने आँख बंद करके सारे नारियल को फोड़ कर अपना नाम The Guinness of World Record Book में दर्ज करवाया दरसल करमजीत सिंह और कॉलजीत सिंह दोनों भाई थे करमजीत सिंह नीचे लेटा हुआ था और उनके चारों तरफ नारियल बिछा दिया गए थे उसके भाई कॉलजीत सिंह के आँखों पर नमक डालकर पट्टियों से बांध दिया गया सोचिये आँखों पर नमक डालते ही कितना दर्ध होता होगा फिर भी कॉलजीत सिंह हथोड़े से सभी नारियल को फोड़ दिखाता है कॉल जीत से इनका जरासी भी गलत कदम करम जीत पर भारी पड़ सकता था परन्तु करम जीत पर जरासी चूक भी नहीं आने दी